हालो दियर स्टूडेंट्स, वेलकम टो और वर्क्षीट सीरीज ओफ क्लास टू, इंग्लिश मृदंग हमारा चैप्टर नम्मो वान है माय बाइसिकल इस चैप्टर की एक्स्प्लेनेशन और एक्सेसाईज दोनों की ही वीडियोज मैंने पहले से ही डाल दी है आप उनको अच्छे से देखिए, उसके बाद ही वर्क्षीट को अटेम्ट कीजिए ताकि आपको एजी रहे लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में चलिए शुरू करते हैं, question number one, new words of the poem तो इस poem में कुछ new words मैंने रखे हैं जिनकी spellings आपको याद करनी बहुत ज़रूरी है फर्स्ट है bicycle यानि की cycle, paddle, paddle जिससे हम cycle चलाते हैं ride, सवारी करना, aside, एक side में, happily, खुशी से, tires, पहिये, always, हमेशा, track, सही रास्ता, moving, चलती हुई, helmet, helmet जो हम सिर पर पहनते हैं, जब भी कोई two wailer चलाते हैं चलिए, उसके बाद है second question, complete the poem तो यह आप तभी complete कर पाएंगे, जब आपने poem को अच्छे से recite किया है, learn किया है तो पहले आपको अच्छे से learn करना है, उसके बाद ही आप words को यहाँ फील करिए उसके बाद है, the dash is blue in color, the seat, the seat is blue in color, the tires and pedals are black sometimes fast, sometimes slow, but my bicycle is always on track last, to keep my bicycle moving, all I need is some air I put on my little helmet and go happily everywhere तो इन सारे ही words को आप अच्छे से learn कीजिये अब है question number 3, write the names of the parts of the bicycle नीचे एक bicycle की बहुत ही beautiful सी picture है आपको उसके parts बताने हैं, कहाँ पर क्या आएगा यह बताईए इनको क्या कहते हैं, handle और यह क्या है, bell This is light, this is seat, this is tire इसको क्या कहेंगे, यह होती है, seat tube उसके बाद नीचे, यह है paddle और यह जो आपको blue color की दिख रही है, इसको बोलते हैं, chain तो इन सब की spellings आप learn करेंगे अब है question number 4, separate the naming words, action words from the given words and write them in the given space तो यहां कुछ words आपको दिए गए हैं, इन में से आपको अलग-अलग करने हैं, कुछ naming words हैं, और कुछ action words हैं, और नीचे दिए गए columns में उनको fill करना है पहले समझते हैं, naming words क्या होते हैं, naming means name तो जो words किसी का भी नाम बताएं, चाहे किसी person का, place का, या किसी thing का, उसको हम बोलते हैं naming words यानि की noun यह चाओ Ó और action words क्या है ? ऐसे वर्टह जो यह बताते हैं कि हम क्या काम कर रही हैं, कौन सा काम हो रहा है हम कुछ खा रहे हैं, चल रहे हैं, पढ़ रहे हैं , तो यह जो words बताते हैं कि हम क्या कर रहे हैं उसको बोलते हैं action तो यहां आपको कुछ mix words दिये गए हैं, आपको अलग-अलग करने हैं, तो यहां मैं काम करती हूँ, जो naming words है, उनके उपर N लिखोंगी, और जो action words है, उसके उपर A लिखोंगी, फिर बाद में आप नीचे, फिल कर लीजिएगा, फिर्स्ट है, have, have का मतलब होता है, होना, तो इसको हम action words में count करते हैं, red, तो यह तो किसी का नाम नहीं है, नहीं action है, bicycle, cycle, जो हम ride करते हैं, यह उसका नाम है, तो यह हो गया naming word, paddle, यह भी उसका कोई part है, तो हो गया naming word, ride, यानि की सवारी करना, तो यह action हो गया, तो यह action word है, उसके बाद है goes, goes बना है, go से, और go means जाना, तो यह भी action है, bell, यानि की घंटी, तो यह क्या है कोई thing है, तो यह हो गया हमारा naming word, move, यानि की हिलना, तो यह action हो गया, ऐसे ही seat, तो जो भी cycle के parts हैं वो सारे naming words में आते हैं तो ये naming word हो गया, tires ये भी naming word हो गया, paddles भी naming word हो गया, fast यानि कि जल्दी से, तो ना तो ये naming word है और ना ही ये action है, ऐसे ही slow ना naming word है ना action word है, फिर है track, सही रास्ता, तो ये क्या है, space है, जगा है, place है, तो इसको हम noun में यानि कि naming word में मानेंगे, keep यानि कि रखना, तो ये action होता है, moving यानि कि चलती हुई, तो ये action हो गया, air, hawa, तो ये कोई thing है, तो इसको हम naming word बोलेंगे, put यानि कि रखना, तो ये action word, helmet, ये कोई thing है, तो naming word, go, means जाना, तो ये हो गया action word, ठीक है इन सभी words को अब आप नीचे यहाँ पर लिखेंगे उसके बाद है question number five circle the describing words describing words क्या होते हैं ऐसे words जो हमें ये बताते हैं कि कोई भी चीज कैसी है माल लीजी कोई भी चीज अच्छी है बुरी है, सफेध है, काली है है ना आपके hair का color कैसा है bicycle का color कैसा था तो mostly जितने भी colors name होते हैं वो सारे ही describing words होते हैं तो have, have तो हमारा action word था red जैसा कि मैंने बताया colors name describing words होते हैं paddle ये noun naming word था move action word था blue color है तो ये describing word हो गया tires naming word black describing word track naming keep action air naming और little थोड़ा सा मान लिजिए कोई भी चीज है वो कितनी है, थोड़ी सी है तो ये हो गया describing word अब है, sixth question write the answers in one word एक ही word में आपको answer बताना है first है, what is the color of the bicycle in the poem bicycle का color कैसा था red था what is the color of the seat blue, seat का color blue था and what sound does the bell make bell कैसे sound करती है train, train, train then what is the color of the tires and paddles वो black थे उसके बाद E, what we need to keep our bicycle moving हमारी bicycle चलती रहे इसके लिए हमें क्या चाहिए? air चाहिए then how many tires does the bicycle have bicycle में कितने tires होते हैं? two tires होते हैं देखिए, by का मतलब होता है two ऐसे ही tri का मतलब होता है three तो bicycle में होते हैं two tires और tricycle में होते हैं three tires तो आप यहां three लिखेंगे then who uses bicycle and tricycles? कोन यूज करते हैं? चिल्रन बच्चे करते हैं और people लोग करते हैं और who uses wheelchair? क्या आपने wheelchair को देखा है? उसको कोन यूज करते हैं? people with special needs जिनको चलने में problem होती है help करनी पड़ती है हमें वो यूज करते हैं wheelchair now next question is put tick for the correct and cross for the wrong sentences जो सही है उसको टिक करेंगे जो गलत है उसको क्रॉस करेंगे first है the child has a blue bicycle चाइल के पास क्या blue color की bicycle थी? no the bell goes trin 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 क्या bell trin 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 की आवास करती है? yes next the child's bicycle is always fast क्या बच्ची की bicycle हमेशा fast चलती है? नहीं कभी fast चलती है तो कभी slow चलती है then bicycle has three tires क्या bicycle के तीन टायर होते है? नहीं टू टायर होते हैं तो यह रोंग हो गया then we should put helmet while riding the bicycle जब भी हम cycle चलाएं हमें helmet हमेशा पहनना चाहिए बिल्कुल पहनना चाहिए ताकि हम safe रहें next question है make one too many एक से आपको जादा बनाने है इसको हम बोलते है change the numbers तो friend मतलब की एक ही friend और अगर दो या दो से जादा है तो हम लिखेंगे friends paddle, pedals seat, seats bicycle, bicycles bell, bells tire, tires तो S लग जाएगा सब के पीछे उसके बाद helmet, helmets child, child का होता है children, यह आपको अलग से याद करना है wheelchair, wheelchairs बाकि सब में S लगेगा child का आपको याद रखना है children now next question, the most important question of grammar see the example given and change the action words देखिए action words जो होते हैं वो change होते हैं हमारे according कैसे, जब हम अपनी बात करते हैं यानि कि मैं और हमारी यानि कि दो या दो से जादा लोगों की बात करते हैं तो action words अलग तरीके से लिखे जाते हैं लेकिन जब हम बात करते हैं she या he यानि कि किसी boy या girl के बारे में तो action words change हो जाते हैं कैसे? have चेंज हो जाता है has में, जैसे मैं बोलू I have a pen, मेरे पास एक pen है तो यहां मैं लिखूंगी have, लेकिन अगर मैं लिखूं she dash a pen उसके पास एक pen है, तो have की जगा पे क्या आ जाएगा? has तो हमें he और she के हिसाब से change करना है, I और we के साथ सेम रहेंगे, next वाला देखिए, paddle paddle का हो जाएगा, paddles ride, rides, s लग जाएगा move, moves go, goes make, makes fast, fast s लग जाएगा then slow, slows keep, keeps need, needs put, puts तो जब भी हम action word को I और V के साथ यूज़ करेंगे तो वो वही रहेंगे लेकिन she और he के साथ यूज़ करेंगे तो उसमें s या es लग जाएगा तो यह हमें धान रखना है यह थी है हमारी chapter 1 My Bicycle की वरकशीट मिलते हैं next chapter में till then, keep learning